प्रदेश की चार विधान सभा सीटों पर गिद्धडबाहा, परनाला, चब्वेबाल और डेरा बाबानानक सीट पर उपचिनाओं होने जा रहे हैं। जिसके लिए प्रदेश कॉंग्रिस ने अपनी तयारी शुरू कर दी है। लोगसभा में कॉंग्रिस ने साथ सीटे जीत कर अच्छा प्रदेशन किया था। लेकिन उसके बाद जाल अंदर वेस्ट सीट पर उपचिनाओं में पार्टी को हार का सामना करना पड़ा था। पार्टी इस बार जल्दी अपने उमिदवारों को मैदान में उतारने का प्रयास कर रही है ताकि चारो सीटो पर पार्टी का प्रचार जोर पकड़ सके। पार्टी प्रधान वडिंग शुकरवार को पार्टी में नए नेताओं को भी शामिल करवाने जा रहे हैं। वहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन पंजाब के लिए भाजपा के लिए एक अच्छी खबर लाया है। महाचा पंजाब प्रधान सुनील जाखड एक बार फिर सक्रिय दिखाई दिये। वह प्रधान मंत्री मोदी को एरपोर्ट पर लेने के लिए पहुंचे। इस दौरान उन्होंने पी-म से बाचीत भी की और साथ ही ललित होटल में आईजित कारिकरम में भी हिस्सा लिया। पताया जा रहा है कि उप्चनाओ की चार सीटों के लिए भाजपा के संभावितों मिदवारों ने भी पी-म से मुलकात की। जाखड ने पिछले कुछ दिन से पार्टी की गतिवीदियों से दूरी बनाई हो थी जिस कारण उनके पार्टी छोड़ने की अटकलों की भी खबरें चल रही थी। आगे उप्चनाओ भी हैं ऐसे में हाईकमान भी दोबारा उनको पार्टी में सकरिये देखना चाहता है। पंजाब प्रभारी विजयरुपानी भी पंजाब में अब दोबारा एक्टिव हो गए हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार, पियम मोदि समलकात के बाद जाखट मान गये हैं और पार्टी ने ये अपचनाओ जाखट के नितरत में ही लड़ने का फैसला लिया। पूर्व वित्व मंत्री मनफ्रीत बादल ने भी PM मोदी समलकात की चर्चा है कि मनफ्रीत को पार्टी गिद्दडबहा से चुनाव लड़वा सकती है हाला कि पार्टी की तरफ से फाइनल फैसला एक दो दिन में लिया जाएगा विडियो डस्क हमरुजाला डाट कॉम